हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? Welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम बनाने वाले हैं बहुत ही tasty और बहुत ही सिंपल hyderabadi bagare baingan की recipe. इस recipe हमारी जो है वो बहुत ही सिंपल है। इससे पहले आप लोगों ने काफ़ी तरीके से bagare baingan खाए होंगे या हो सकता है कुछ लोगों ने ये ना भी खाए हों। तो recipe को आपने शुरू से लेकर एंड तक फॉलो करें, यकीन करें बहुत ही टेस्टफुल recipe है, बहुत ही tasty. हम इसकी ग्रेवी बनाएंगे और किस तरह से एक स्पेशल हमने मसाला तैयार करना है baingan के लिए वो भी बताएंगे। तो recipe को फुल वॉच करें। recipe अच्छी लगती है वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें। चैनल पर नहीं है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। चलिए टाइम वेस्ट के बगैर अपनी इस recipe को बनाना शुरू कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आपको कुछ चीज़ें दिखा देती हूँ, जिसमें टू टीस्पून मैंने लाल मिर्च का पाउडर लिया, वन टीस्पून हल्दी, टू टेबलस्पून हमने वाइट तिल लिए हैं, फोर टेबलस्पून हमने मूंगफली का लिया पीनट, नमक हमने यहाँ पर वन टीस्पून लिया, अपने टेस्ट के हिसाब से आप ले लें। वन टेबलस्पून साबुत धनिया लिया है, टू टेबलस्पून खसखस का लिया, फोर टेबलस्पून डेसिकेटेड कोकोनट यानी कि नारियल का बुरादा लिया है और ये आप लोगों को ईजिली मिल जाएगा। और वन टेबलस्पून हमने ज़ीरा लिया साबुत, और ये हमने यहाँ पर baingan लिए हैं जो कि हमने लिए हैं वन के जी, बिल्कुल फ्रेश लिए हैं। तो ये सारी चीज़ें हमने आपको यहाँ पर बता दी हैं। अब सबसे पहले जो हमने काम करना चीज़ें इसीलिए बताई हैं, ये जो आप लोगों को चीज़ें नज़र आ रही हैं इसमें बस आप लोगों ने लाल मिर्च का पाउडर, हल्दी और नमक छोड़कर बाकी ये जो दूसरी इंग्रेडिएंट्स नज़र आ रही हैं इनको आप लोगों ने ड्राई रोस्ट कर लेना और ड्राई रोस्ट करने के बाद ठंडा हो जाए तो फिर आप लोगों ने इसका पाउडर बना लेना है। अभी मैं आप लोगों को आगे दिखाऊंगी। मैंने मामा को दे दिया, ड्राई रोस्ट करके वो पाउडर बना रही है। साथ ही मैं यहाँ पर baingan का काम भी कर लेती हूँ। देखें जो हमने वन के जी baingan लिया है, आप लोगों ने जितने baingan का बनाना आप लोग उतने ले लें। ये इस तरह से अब सबसे पहले हमने इसकी साइड्स कट करनी है, पूरी नहीं कट करनी, जस्ट हल्का हल्का सा कट करेंगे। और सबसे पहले आप लोगों ने baingan को वॉश कर लेना अच्छे से और इसके बाद ये देखिए इस तरह से हमने कट्स लगा देने हैं। बिल्कुल डीप कट्स लगाएंगे लेकिन इतना लगाना कि नीचे से कट ना हो। ये देखें जैसे, और बाद में आप लोग इसे खोल के चेक कर लें, अगर baingan ठीक है तो हम अपनी recipe में यूज़ कर लेंगे, अगर आप लोगों को लगे कि ख़राब है तो हम उसे वेस्ट कर देंगे। अभी देखिए सेम इसी तरह से सारे baingan को हम कट कर लेते हैं। और ये देखें लीजिए यहाँ पर baingan भी हमारे तैयार हो चुके हैं और दूसरी तरफ यह मसाला भी हमारा तैयार हो चुका है जो हमारी चीज़ें थी। अब हम इसमें अपने ड्राई मसाले भी डाल देंगे जिसमें लाल मिर्च का पाउडर और हल्दी है और इसके अलावा ये वन टीस्पून नमक है। नमक आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें शामिल कर लें। अब ये डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। इतना मिक्स करना है कि हमारे बाकी इंग्रेडिएंट्स में या मसाले भी अच्छे से मिक्स हो जाएं, इवनली मिक्स हो। तो ये बहुत ही स्पेशल मसाला है, इससे हमारी जो recipe है इसमें बहुत ही टेस्ट डेवलप होने वाला है, क्योंकि इनको हम अभी अपनी baingan में ऐड करेंगे जो हमने आगे करना है।
और सबसे पहले अब एक और काम कर लेंगे जिसमें मैंने थ्री टेबल स्पून कुकिंग ऑयल का लिया है, ये हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब कुकिंग ऑयल हमने इसलिए डाला क्योंकि जो हमारा मसाला है अभी ड्राई सा है, तो ऑयल हम इसमें डालेंगे तो हल्का सा गीला हो जाएगा और बाद में हमें आसानी होगी baingan में डालने के लिए। अब देखिए मसाला हमारा तैयार हो चुका है। जो हमने baingan लिए हैं इनमें सबसे पहले आप लोगों ने एक चुटकी नमक लेना, भर के नहीं लेना ज़्यादा, और baingan के अंदर शामिल करना है। और इसके बाद इसमें जो हमने मसाला अपना तैयार किया है ये डाल देंगे। तो recipe बहुत आसान है, इसलिए आप लोगों ने स्किप नहीं करना। और इस तरह से मसाले को आप लोगों ने दबाते हुए इसमें शामिल करना है। अगर बस ऊपर ऊपर से डालते रहेंगे तो बाद में मसाला सारा बिखर जाएगा। ये देखें, अब डालने के बाद आप लोगों ने इस तरह से प्रेस भी करना है जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ। और आप baingan को साफ़ कर लेंगे और ये देखें कितने अच्छे से हमने फिल कर लिया baingan को, ये आप लोगों को नज़र आ रहा होगा। तो बाकी सारे baingan को भी हमने सेम इसी तरह से आप लोगों ने पहले नमक थोड़ा सा शामिल करना है चारों तरफ अच्छे से, और उसके बाद इसमें मसाला डाल देना है। ये देखें माशाल्लाह से सारे baingan में हमने मसाला शामिल कर लिया और बहुत अच्छे से डाला है। तो अब इनको हम साइड पर करेंगे और अब अपना बाकी का काम करेंगे। तो ये स्पेशल recipe मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, वो भी मामा के स्टाइल में, बहुत ही सिंपल और बहुत ही झटपट से आपकी ये recipe बन जाएगी। तो आप लोगों को ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत भी नहीं है। अब सबसे पहले हमने एक कप ऑयल लिया कढ़ाई में और इसमें छः से आठ अदद हमने गोल लाल मिर्च डाल दिए साबुत, और ये ज़ीरा शामिल कर दिया जो कि हमने हाफ़ टी स्पून डाला है। और इसके अलावा वन फोर टी स्पून राई दाना और वन फोर टी स्पून ही मेथी दाना लिया है और हाफ़ टी स्पून कलौंजी डाल देंगे। और इसके बाद इसमें जाएंगी हरी मिर्चें, ये दो से तीन अदद ली हैं जिनको हमने गोल काट लिया। और इसके बाद हम इसमें लास्ट में शामिल कर देंगे कड़ी पत्ता, तो ये हम इसमें डाल देते हैं थोड़े से अच्छे से। हमने पहले कड़ी पत्ता को धो लिया और ये इसमें डाल देंगे। और अब इन सारी चीज़ों को पहले हमने हल्का सा कड़कड़ा लेना है, ऑयल में फ्लेवर आ जाए, फिर हम इसके बाद इसमें प्याज शामिल कर देंगे। ये देखें सारी चीज़ें हमारी हमने हल्की सी कड़कड़ा ली हैं। दो अदद मैंने मीडियम साइज़ की प्याज ली है जिसका पेस्ट बना लिया, ये इसमें डाल देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। और प्याज को हमने यहाँ पर अच्छे से इसकी भुनाई करनी है ताकि प्याज का कच्चापन भी ख़त्म हो जाए और कलर भी चेंज हो जाए। तो इससे हमारी ये बहुत ही मज़ेदार ग्रेवी तैयार होगी इस baingan bagare baingan की recipe के लिए। तो बहुत ही मज़ेदार recipe है। अगर आप लोगों के घर में कोई baingan खाना पसंद नहीं करता, यकीन करें जब आप लोग ये recipe बनाएंगे तो वो baingan के फ़ैन हो जाएंगे और आपसे फरमाइश करके दोबारा से बनवाएंगे, क्योंकि इससे पहले आप लोगों ने baingan के पकौड़े खाए होंगे, आलू baingan की सब्ज़ी खाई होगी या baingan दाल, और भी बहुत तरीके से बनाया जाता है, लेकिन ये bagare baingan की recipe ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। अब हमने इसमें वन टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दिया, डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे और एक से दो मिनट तक अच्छे से भून लेंगे ताकि कच्चापन ख़त्म हो जाए। ये देखें लहसुन अदरक के पेस्ट की बुनाई होगी। अब हम इसमें सिंपल मसाले डालेंगे जिसमें वन टेबल स्पून धनिया पाउडर शामिल कर दिया और वन टीस्पून हमने हल्दी ले लिया, ये डाल देंगे।
और इसके अलावा हाफ़ टी स्पून मैं इसमें नमक शामिल कर रही हूँ। नमक आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लें। इससे पहले हमने baingan में भी शामिल किया तो इसलिए आप लोग थोड़ा देख के डालिएगा। और इसके अलावा लास्ट में हमने one teaspoon red chilli powder यानी कि लाल मिर्च का पाउडर डाल दिया। अब अच्छे से मिक्स करेंगे और हमने अब मसाले की बुनाई करनी है। ये सिंपल सा मसाला है जो कि हमने अपनी इस recipe में इस्तेमाल करना है। तो अगर आप लोगों को मेरी recipe अच्छी लग रही है, वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि recipe बहुत ही मज़ेदार है। यकीन करें खाने वाले उंगलियां चाटते रह जाएंगे, क्योंकि इसकी ग्रेवी और जो हमने baingan में मसाला शामिल किया वो खाने से जो टेस्ट आने वाला है ना, आज से पहले इतना लजीज आप लोगों ने baingan ki sabzi नहीं खाई होगी, मैं गारंटी दे सकती हूँ। अब ये देखें यहाँ पर जो हमने अपने baingan में मसाला शामिल किया था, तो अगर आप लोगों का भी बच जाए तो आप लोग इसे मसाले की भुनाई जब हम कर रहे होंगे साथ ही इसमें शामिल कर दें, ताकि उसकी भी अच्छी सी भुनाई हो जाए। तो मैंने इसमें शामिल कर दिया, थोड़ा सा पानी डाल लिया ताकि हम मसाले की अच्छी सी भुनाई कर लें बेहतरीन। तो जितनी बेहतरीन हम भुनाई करेंगे मसाले की, उतना ही हमारा लजीज यहाँ पर ये सालन बनकर तैयार होगा baingan का, जो कि खाने में भी फिर मज़ा आएगा। नहीं तो अगर यहाँ पर अक्सर लोग जल्दबाजी कर देते हैं फिर मसाले कच्चे रह जाते हैं और बाद में जब खाते हैं तो वो टेस्ट नहीं आता, जैसा कि हमने कहीं और खाया होता है, लिया होता है, फिर हम सोच रहे होते हैं कि वहाँ पर तो इतनी tasty थी, हमसे ऐसा क्यों नहीं बना। तो ये छोटी छोटी सी चीज़ें होती हैं जिनको हम इग्नोर कर देते हैं और फिर हमारी recipe ख़राब हो जाती है। इसलिए मैं आप लोगों को कहती हूँ recipe को पहले एक बार अच्छे से देख लें और फिर इसके बाद आप लोग बनाएंगे तो इंशाल्लाह आपकी बहुत ही मज़ेदार रेसिपीज़ बनेगी। अब देखिए यहाँ पर मसाले की बेहतरीन बुनाई हो चुकी है और बहुत ही प्यारी खुशबू आ रही है किचन में। साथ ही हमने इसमें baingan अपने शामिल कर देने हैं। ये देखिए baingan भी कितने प्यारे लग रहे हैं देखने से। तो जब ये बनेगी ना, यकीन करें जितनी आपको दिखने में tasty लग रही है ना, खाने में ये उससे सौ गुना ज़्यादा tasty है। अभी मैंने बस इसमें एक कप पानी का शामिल किया। कवर करेंगे, कवर करके पाँच से सात मिनट तक मीडियम लो फ्लेम पर पकाएंगे और फिर हम अपनी बाकी की recipe को कंटिन्यू करेंगे। ले जी पाँच से सात मिनट कंप्लीट हो चुके हैं। अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक, सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक नहीं किया वीडियो को लाइक कर दे, और अगर कमेंट नहीं किया तो कमेंट भी कर दें, क्योंकि अब हम इसमें शामिल करने वाले हैं अपनी इस ग्रेवी को और भी मज़ेदार बनाने के लिए। एक कप मैंने इमली का पल्प लिया है। बस आप लोगों ने इस बात का ख्याल रखना है कि इसमें इमली का जो कचरा होता है वो नहीं आना चाहिए। स्मूथ इमली का पल्प लिया है, ये हम इसमें शामिल कर देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे और recipe अब हमारी यहाँ पर तैयार हो चुकी है। देखिए कितने झटपट से बन गई है। अब बस फिर से कवर लगाना है, पाँच मिनट के लिए दम पर रखेंगे, baingan भी हमारे तैयार हो जाएंगे। फिर डिश आउट करके आपसे इसकी फाइनल लुक शेयर करते हैं। तो लीजिए देखें माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही मज़ेदार और बेहद सिंपल hyderabadi bagare baingan ki recipe बनकर तैयार हो चुकी है। देखिए आपको जितनी ये दिखने में tasty लग रही है ना, इसकी ग्रेवी भी बहुत ही कमाल की है और जो baingan है वो तो बहुत लाजवाब बनकर तैयार हुए थे। हमारी बहुत तारीफ़ हुई थी। आप लोग भी इस recipe को ट्राई करें। recipe अच्छी लगती है वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो फिर नेक्स्ट किसी मज़ेदार वीडियो से मुलाकात होगी, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।